नमस्कार, welcome back to my channel. आज हम बताने वाले हैं कि आप जब कनाडा में लैंड कर लेते हैं तो पहले हफ्ते में क्या-क्या आपको कर लेना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। आते ही आपको रहने के लिए जगह की ज़रूरत है, रेजिडेंस चाहिए, तो <clears throat> अभी आप Temporary residence बुक करें, एयरबीएनबी कर लें, Kijiji पे या Canadian Desi साइट पे आप जाके अपने शहर में मंथ टू मंथ अरेंजमेंट कर लें, रूममेट देख लें डिपेंडिंग ऑन योर सिचुएशन। किसी को अगर आप जानते हैं उनसे आप मदद मांग सकते हैं कि हमारे लिए कोई जगह देखें। टेम्परेरी इसलिए कि ताकि आप खुद यहाँ पे आके देखें कौन से एरिया में रहना पसंद करेंगे, कौन सा कन्वीनियंट है, बच्चों का स्कूल कहाँ पे है, कितनी दूर जाना पड़ता है, डिस्टेंस बस वाला डिस्टेंस है या रोज़ छोड़ने लेने जाना पड़ेगा। ये बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो कंसीडर करने पड़ते हैं। तो ये आप कंसीडर तभी करेंगे जब आप यहाँ पे आएंगे, इंफॉर्मेशन मिलेगी, आप एरिया देखेंगे। तो इसीलिए टेम्परेरी देखें पहले और उसके बाद आप परमानेंट इंतज़ाम करें डिपेंडिंग ऑन योर सिचुएशन। हो सकता है आप फैमिली के साथ आ रही हो, आपको बड़ा बड़ी जगह चाहिए हो और आपको बुलाना हो, या पहले आप आ रही हैं। तो अगर आपको कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन है आप कमेंट में डालें, मैं आपके लिए हर कमेंट का मैं आंसर करता हूँ और मुझसे वन ऑन वन आप कॉल भी बुक कर सकते हैं। अगर मैं किसी की मदद कर सकता हूँ तो ज़रूर करूँगा। अब आप यहाँ पे आ गए हैं तो सबसे पहले आप फ़ोन का एक Sim-card ले लें। डॉलर स्टोर में जाएं या किसी भी मॉल प्लाजा में जाएं, वहाँ पे छोटी-छोटी दुकानें लगी होती हैं। बेल का आ, कार्ड ले लें, फाइडो का ले लें, रॉजर का ले लें, आ, या डॉलर स्टोर में जाएं, सबसे बढ़िया है डॉलर स्टोर में जाएं। वहाँ पे आप आ, वहाँ पे Sim-card मिलता है। ये बेल की कंपनी है लकी मोबाइल, उनके Sim-card जो है वो डॉलर स्टोर में मिलते हैं चार डॉलर में। अदरवाइज आप अगर बेल पे या किसी पे जाते हैं तो वो आपसे दस ग्यारह डॉलर लेते हैं Sim-card के। तो वो कार्ड ले आए, एक्टिवेट करा लें। पच्चीस डॉलर का प्लान है एक जीबी डाटा के साथ। अगर ज़्यादा आपको डाटा यूज़ नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा ही करना है, तो सबसे सस्ता है, नेटवर्क भी ओके है, तो उससे आप भी शुरू में गुजारा करा जा सकता है। बढ़िया है वो कार्ड। नंबर ज़रूरी है क्योंकि कहीं भी आप फ़ोन करेंगे, अपॉइंटमेंट बुक करेंगे, घर देखने जाएंगे, हर जगह नंबर चाहिए, तो वो ले लें आप। फिर है SIN number. एक सर्विस कनाडा करके एक वेबसाइट है, आप सर्च करें, हर जगह मिल जाती है। आप आने से पहले ही सर्विस कनाडा की साइट पे जाके आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। कई जगह पंद्रह दिन का, तीन हफ्ते का वेट है, कई जगह वॉक इन है, depending on which city you are going to.
अब हमारे शहर में आप सुबह जाएं, एक घंटे में आपका नंबर आ जाता है और आधे घंटे के अंदर आपको सिम का सिन नंबर निकाल के दे देते हैं। टोरंटो जैसे बड़े शहर में जाएंगे, वहाँ पे लंबी लाइन होगी, तीन हफ्ते की आपको अपॉइंटमेंट मिलेगी या आपको सात आठ घंटे बाहर लाइन में खड़े रहना पड़ेगा, डिपेंडिंग कि आप कैसा कंफर्टेबल फील करते हैं वैसा करें। सिन नंबर ज़रूरी है क्योंकि जहाँ पे भी आप अप्लाई करेंगे वो सिन नंबर आपको एम्प्लॉयर को चाहिए होता है, तो वो शुरू में ही कर लें। Here is how the card looks like.
Next है Bank Account. तो यहाँ बड़े बड़े दो तीन चार बैंक हैं, आरबीसी है, टीडी है, स्कोशिया बैंक है, सीआईबीसी है, बी बीएमओ है, बैंक ऑफ मॉन्ट्रियल। इनकी लिंक मैं देने वाला हूँ नीचे। तो आप किसी भी बैंक में, आ, सब न्यू कमर्स के लिए प्लान देते हैं, कोई एक अकाउंट्स में जो कि एक साल तक जो है वो नो फीस, कुछ जो है कई तरह की प्रमोशंस लगी रहती है, कोई टैबलेट दे रहा होता है नए लोगों को, तो आप वो देखें और अपॉइंटमेंट बुक करें। Phone number आप ले चुके हैं और एड्रेस आप जो है वो ले चुके हैं, वहाँ पे टेम्परेरी लिखाया जा सकता है आपका एड्रेस Bank Account में, कोई समस्या नहीं है, बाद में आप चेंज कर सकते हैं।
Health insurance, आप इमिग्रेंट आ रहे हैं या स्टूडेंट आ रहे हैं या अगर विजिटर, तो आप हेल्थ जो है इंश्योरेंस लेके आए होंगे, तो Health Insurance बड़ा ज़रूरी है। आ, हर प्रोविंस आपको हेल्थ कार्ड बना के देता है। आप अपॉइंटमेंट बुक करें अपनी अपनी फैमिली की और हेल्थ कार्ड जो है वो बनवाएं।
Here is how the card looks like.
कहीं आने जाने के लिए आपको Train की या बस की ज़रूरत पड़ेगी शुरू में, तो उसके लिए कार्ड होते हैं, जैसे टेन राइड कार्ड हो गया या मंथली कार्ड हो गया, इस तरीके से। तो आप वो कार्ड ले लें क्योंकि शुरू में आपको कहीं जाना है, यहीं जाना है, हर जगह जाना है, आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी है, घर ढूंढना है, बड़ी सारी जगह जाना पड़ सकता है। हो सकता है आप दस जगह जाके देखें तब आपको एक पसंद आए। जॉब्स के लिए जाना पड़ेगा आपको कहीं यहाँ इधर उधर, तो कार्ड बनवा लें, वो ज़्यादा बढ़िया है। बसेस यहाँ पे अच्छी हैं, Train कहीं पे Metro कहते हैं, कहीं सबवे कहते हैं, कहीं जो है गो Train भी है एक, यहाँ जो है वो टोरंटो में टीटीसी भी कहते थे। तो आप हर सिटी का वो जगह है, वहाँ पे कार्ड खरीदें और फिर पूरा महीना में जहाँ मर्जी जाए जाए वो महीने का कार्ड हो गया आपका basically.
Here is how the card looks like.
लाइब्रेरी कार्ड, हर एरिया में लाइब्रेरी खुली हुई है। यहाँ पे रजाइना Public Library है, टोरंटो जैसे बड़े शहर में टोरंटो Public Library है। आप वहाँ जाएँ, लाइब्रेरी का कार्ड बनवाएँ, फ्री सर्विस है। आपको वहाँ पे कंप्यूटर मिलता है, आप वहाँ पे जॉब सर्च कर सकते हैं, रेज्यूमे बना सकते हैं। रेज्यूमे तो इनफैक्ट आप इंडिया से ही बना के अपना अपलोड करके रखें, उसको यहाँ पे ट्वीक करें, हर जॉब के लिए मॉडिफाई करें। और लाइब्रेरी में ही प्रिंटर है, सब कुछ है, आपको कुछ यहाँ पे खरीदने की ज़रूरत नहीं है। पंद्रह सेंट पर पेज जो है वो आपसे लेते हैं, प्रिंट कर लें, कलर के शायद पच्चीस सेंट लेते हैं। तो वहाँ आप प्रिंट करें और सबमिट करना शुरू करें। तो दैट इज़ वेरी कन्वीनियंट अगर आप वो बनवा लेते हैं। Here is how the card looks like. Friendship, social life. अब यहाँ पे आप नए आए हैं, ऑब्वियसली आप मिस कर रहे हैं, किसी को जानते नहीं हैं या किसी को जानते भी हैं तो पहले से, तो वो आपको घुमा फिरा रहे हैं। पर आप मंदिर गुरुद्वारे सर्च करें अपनी, आ, अपने एरिया में, अपने शहर में, हर जगह है। वहाँ पे आपको बहुत लोग मिलेंगे, आप उनसे मिलें, बातचीत करें, पूछें, दोस्ती बढ़ाएँ। वो आपको टिप्स भी देंगे उस शहर में कहाँ पे अच्छा एरिया है, कहाँ बुरा एरिया है, कहाँ पे रहना चाहिए, नहीं रहना चाहिए। अम, कुछ एरिया में आठ बजे के बाद जो है वो सही नहीं है जाना। इस तरह की बड़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो लोकल सिटी वाले आपको देंगे वो बहुत ज़रूरी है। उससे आपकी दोस्ती बढ़ेगी, लोगों से मिलना जुलना होगा, तो आपका मन लगा रहेगा, शुरू में बोरियत नहीं होगी। बस यही सब चीज़ें आप ध्यान रखें। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट में लिखें, मैं आपको आंसर करूंगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much.